नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल Rashmi ke Anubhav में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए ये मोड़ वाला बहुत ही सुंदर सा डिजाइन लेके आई हूँ। इसे आप अपने cardigan में, कोटी में, blouse में, half sweater में, जेंट्स sweater में, किसी भी प्रोजेक्ट में, बच्चों की sweater में डाल सकते हैं। सीधी तरफ से ऐसा दिखाई देता है और उल्टी तरफ से ये ऐसा दिखाई देता है। इसमें हमको ग्यारह के मल्टीपल में फंदे चाहिए होते हैं, ग्यारह फंदे, ग्यारह फंदे, ग्यारह फंदे, और इसमें आपको पांच फंदे एक्स्ट्रा लेने पड़ते हैं। चलिए सिखाती हूँ आपको ये डिज़ाइन कैसे बनाया जाता है। देखिए फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन के लिए मैंने पहले से ही छोटी सी पट्टी बना के सत्ताईस फंदों में ग्यारह दूनी बाईस और दो चार पाँच फंदे एक्स्ट्रा सत्ताईस फंदे में मैंने ये डिज़ाइन की इतनी सी पट्टी बना के देख ली, तैयार कर ली है। आप लोग जो प्रोजेक्ट बनाएंगे उसी के हिसाब से पट्टी बुनेंगे और उसी के हिसाब से आप फंदे डालेंगे। चलिए सिखाती हूँ आपको ये कैसे बनाया जाता है। पहली सिलाई सीधी तरफ से एक फंदा एज स्टिच का हम सीधा लेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, धागा पीछे करेंगे, आठ फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ। ये एक फंदे को छोड़ के यही ग्यारह फंदे हमको बार बार रिपीट करने हैं। तीन फंदे उल्टे, आठ फंदे सीधे। हमारा एक डिजाइन कंप्लीट हो गया। हम फिर से रिपीट कर रहे हैं। देखिए, धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, धागा पीछे करेंगे, आठ फंदे उल्टे सीधे, एक दो तीन चार पाँच छ सात। देखिए फ्रेंड्स, आठ, यहाँ से यहाँ तक हमारे दो डिजाइन कंप्लीट हो गए। लास्ट में आपके पास चार फंदे बचेंगे। इसको धागा अपनी तरफ करके तीन फंदे उल्टे और एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। ये एक फंदा एज स्टिच का है सीधा और तीन फंदे हमको डिजाइन सेट करने के लिए चाहिए। बुनाई की दूसरी सिलाई हमारी स्टार्ट हो गई है जो उल्टी तरफ से है। इसमें हमने क्या करना है फ्रेंड्स, देखिए जो तीन फंदे, पहला फंदा हम उल्टा बुनेंगे एज स्टिच का, धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे जो सीधे थे उनको हम उल्टे थे यहाँ पे हम सीधा बुनेंगे, एक दो तीन, धागा अपनी तरफ करेंगे, आठ फंदे उल्टे करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। यह एज एज स्टिच को छोड़ के यही आठ फंदे हमको बार बार रिपीट करने हैं। हमारा एक डिजाइन कंप्लीट हो गया। हम फिर से रिपीट करें। देखिए धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, आठ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। यहाँ से यहाँ तक हमारे दो डिजाइन कंप्लीट हो गए। धागा पीछे करेंगे, लास्ट में चार फंदे बचेंगे, तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे और एज स्टिच हम धागा अपनी तरफ करके उल्टी बुनेंगे। इस तरीके से हमारी बुनाई की दो डिजाइन, दो सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। अब हमारी बुनाई की तीसरी सिलाई है। एज स्टिच को हम ऐसे ही लेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक जैसे हमने फर्स्ट रो बुनी थी, दो, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे करेंगे, आठ फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। एज स्टिच को छोड़ के यही आठ फंदे हमको पूरी सिलाई में कंप्लीट करने हैं। तीन फंदे उल्टे, आठ फंदे सीधे। फिर से हम रिपीट कर रहे हैं, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे करेंगे, आठ फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और आठ। यहाँ से यहाँ तक हमारे दो डिजाइन कंप्लीट हो गए। आप ऐसे ही पूरी सिलाई बुनेंगे। लास्ट में आपको चार फंदे मिलेंगे, धागा अपनी तरफ करके तीन उल्टे, धागा पीछे करके एज स्टिच हम सीधा बुनेंगे। हमारी बुनाई की तीन सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब हमारी बुनाई की चौथी सिलाई है। जैसे हमने दूसरी बुनी थी इसको भी हम ऐसे ही बुनेंगे। एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, आठ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। एज स्टिच को छोड़ के यही दस, ग्यारह फंदे हमको बार बार कंप्लीट करने हैं। तीन फंदे उल्टे, आठ सीधे, आठ फंदे उल्टे। फिर हम रिपीट करें, देखिए तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ करेंगे, आठ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। यहाँ से यहाँ तक हमारे दो डिजाइन कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में आपके पास चार फंदे बचेंगे, धागा पीछे करके तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन फंदे सीधे बुनेंगे, धागा अपनी तरफ करके एज स्टिच हम उल्टा बुन के कंप्लीट करेंगे। इस तरीके से हमारी बुनाई की चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। देखिए फ्रेंड्स, बुनाई की चार सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब हम पांचवी सिलाई बुन रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा एज स्टिच का हम सीधा उतारेंगे, यहाँ से हमारा रिपीट पैटर्न स्टार्ट हो गया। धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे करेंगे। अब ये जो आठ फंदे हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, इन आठ फंदों में चार फंदे हम इधर ट्विस्ट करेंगे और चार फंदे हम इधर करेंगे। तो चार फंदों में हमने क्या करना है, इन दो फंदों को इन दो फंदों के आगे से लाना है। तो हम क्या करेंगे, इन दो फंदों को इसमें लेंगे और इन दो फंदों को भी हम यहाँ लेंगे। इस सिलाई से ये पीछे के दो फंदे हम इस फंद इस सिलाई में डालेंगे और अंगूठे और पीछे वाले अंगूठे की मदद से पकड़ के हम इन दो फंदों को सबसे आगे ले आएंगे इस तरीके से। अब हम पहले आगे लाए हुए फंदे बुनेंगे, एक, दो। अब ये हम दो जो पीछे से लाए थे वाले फंदे बुनेंगे, आगे से जो पीछे लाए थे। देखिए एक, दो। देखिए फ्रेंड्स, हमने चार फंदे ट्विस्ट कर दिए। इसी तरीके से इन चारों को भी ट्विस्ट करना है हमने, लेकिन इधर की तरफ को। तो हम क्या करेंगे, पहले पीछे से ये दो फंदे इसमें लेंगे और इन दो फंदों को हम आगे करेंगे और आगे के दो फंदे हम इसी सिलाई में लेकर के पीछे ले लेंगे। अब इनको हम पहले आगे डालेंगे। देखिए एक और दो, जैसे निकालते हैं वैसे ही ले लेते हैं। अब पहले हम पीछे से लाए हुए फंदे बुनेंगे, एक, दो। अब हम आगे के फंदे बुनेंगे, एक, दो। इस तरीके से हमारे यहाँ से यहाँ तक दस फंदों में हमारे ये एक फंदा छोड़ के जो ये हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ये ग्यारह फंदे हमको बार बार रिपीट करने हैं। हमने क्या करना है, तीन फंदे उल्टे और आठ फंदों में ट्विस्ट करना है। हम फिर से रिपीट करें, देखिए धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे करेंगे। इन चार फंदों को हमने ट्विस्ट करना है इधर की तरफ को, इधर की तरफ को करना है, इधर की तरफ को, इधर की तरफ को। तो हम क्या करेंगे, इन दो फंदों को इसमें लेंगे, इन दो को भी लेंगे, इस सिलाई से पीछे के दो फंदे हम इस सिलाई में ले लेंगे इस तरीके से, देखिए। और इन दो फंदों को हम इस सिलाई में लेके सबसे आगे डाल देंगे, एक, दो, इस तरीके से। अब हम पहले पीछे से लाए हुए फंदे बुनेंगे, एक और दो। अब हम आगे के फंदों को बुनेंगे जो आगे से हम पीछे ले आए, एक, दो। इस तरीके से हमने चार फंदों को ट्विस्ट कर दिया। अब इन चारों को भी हम इसी तरीके से ट्विस्ट करेंगे, लेकिन इधर को करने हैं इसलिए पीछे की तरफ से लेंगे हम। एक, दो, दो फंदे हमने ले लिए। अब इन फंदों को, ये आगे के फंदों को हम पीछे डालेंगे, इस तरीके से पीछे डाल देंगे और इन फंदों को हम सबसे आगे डाल देंगे। अब पहले हम ये आगे के फंदे बुनेंगे, एक, दो। अब ये हम आगे से जो पीछे लाए थे उनको बाद में बुनेंगे, एक, दो। इस तरीके से हमारी ये यहाँ से यहाँ तक दो डिजाइन कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में आपके पास पूरी सिलाई करने के बाद चार फंदे बचेंगे। धागा अपनी तरफ करके तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन। धागा पीछे करेंगे, एक फंदा एज स्टिच का सीधा बुनेंगे। इस तरीके से हमारी बुनाई की सातवीं सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब हमारी बुनाई की आठवीं सिलाई है। इसको हम ऐसे ही बुनेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। धागा अपनी तरफ करेंगे, आठ फंदे हम यहाँ पे उल्टे बुनेंगे जो हमने मोड़ रखे थे, एक, एक एक करके ही हमने बुने हैं, दो, ती, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। यहाँ से एक फंदे को छोड़ करके ये ग्यारह फंदे ही हमको इस सिलाई में बार बार रिपीट करने हैं। हमने तीन फंदे उल्टे बुनने हैं और सॉरी तीन फंदे सीधे, चार आठ फंदे उल्टे बुनने हैं। हम फिर से रिपीट करें, देखिए धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ करेंगे, आठ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। यहाँ से यहाँ से यहाँ तक हमारे दो डिजाइन कंप्लीट हो गए। आप इसी तरह पूरी डिजाइन सिलाई कंप्लीट करेंगे। लास्ट में धागा पीछे करेंगे, चार फंदे बचेंगे, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। इस तरीके से हमारी बुनाई की आठवीं सिलाई कंप्लीट हो गई है। देखिए फ्रेंड्स, आठ सिलाई में हमको इतना छोटा सा डिजाइन ये बनके तैयार मिलेगा। इसी डिजाइन को अगर आप इन्हीं आठ फंदों को बार बार कंटिन्यू करेंगे तो आपको इस तरीके का डिजाइन, सुंदर सा डिजाइन बनके आपके सामने आएगा। ये देखिए, जैसे ये ये जो ये डिजाइन है यहाँ पे लास्ट में, ये हमारा यहाँ पे बनके तैयार हो गया है। देखिए ये हमारा डिजाइन बनके तैयार हुआ है। इसी इन्हीं आठ फंदों को अगर आप बार बार इन्हीं आठ सिलाई को बार बार आप कंटिन्यू करेंगे तो आपको इस टाइप का डिजाइन बनके तैयार होगा। तो लास्ट में आप मेरी बुनाई आपको अगर समझ में आ रही है तो मेरी चैनल को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। मिलती हूँ आपको फिर से नई डिजाइन के साथ, तब तक के लिए okay, thank you, bye bye.